तो कैसे हैं दोस्तों आप लोग, स्वागत है आपका आज की जबरदस्त और फ्रेश वीडियो में। जैसा कि दोस्तों नाम आप लोग ऊपर में देख रहे हो, Arihant कैपिटल लिमिटेड, माफ कीजिएगा कैपिटल मार्केट लिमिटेड। यहाँ पर तगड़ा स्प्लिट का दोस्तों इसमें न्यूज आया हुआ है और जानेंगे हम लोग इसी वीडियो में कि कितने रेशियोज में आपको शेयर स्प्लिट होकर मिलेंगे और फिलहाल इसकी प्राइसिंग क्या चल रही है, क्या कुछ इसमें फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग चीजें हैं या फिर इसमें टेक्निकली कोई ब्रेकआउट आने वाला है। तो ये सारी चीजों के लिए दोस्तों आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। So hello and welcome guys, this is Kunal and you are watching Market Capital. So without wasting any time, let's roll the intro. सबसे पहले दोस्तों Arihant Capital Market Limited की हम लोग कुछ फंडामेंटल डिटेल्स यहाँ पर देख लेते हैं, फिर उसके बाद चार्ट पर चलेंगे और फिर न्यूज को भी यहाँ पर एनालाइज करेंगे कि कितने रेशियोज में शेयर मिल रहे हैं और क्या कुछ प्रोपोर्शन हमें मिलने वाला है और डेट वगैरह क्या है। तो ये सारी चीजें आगे चल के देखेंगे। सबसे पहले फिन स्टार्स को देख लेते हैं, फोर स्टार्स की रेटिंग आउट ऑफ फाइव, और आपको पता है कि फोर स्टार्स की रेटिंग किस तरीके के स्टॉक्स को मिलते हैं जो एकदम बहुत ही बेहतरीन तरीके के होते हैं। वैल्यूएशन में देख लीजिए फेयर के क्राइटेरिया में रखा हुआ है, ओनरशिप में स्टेबल है, एफिशिएंसी बहुत ज्यादा तगड़ी है, यानी कि रिटर्न रेशियो काफी ज्यादा सही मिलने वाले हैं और फाइनेंशियल्स को यहाँ पर ढाई स्टार्स मिले हैं आउट ऑफ फाइव। तो मेरे ख्याल से फाइनेंशियल्स यहाँ पर मिला जुला आपको देखने को मिलेगा। तो ये ओवरऑल दोस्तों एक रेटिंग आपको मिल गई Arihant Capital Market Limited की। अब कुछ लोग इसको अरिहंत पढ़े या कुछ पढ़े, I don't care कि बहुत सारी चीजें अलग अलग तरह के प्रोनाउंस होते हैं। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करते हैं तो आठ सौ सड़सठ करोड़ का मार्केट कैप है। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स दो करोड़ अस्सी हजार के करीबन है। प्राइस टू अर्निंग की बात करें तो प्राइस टू अर्निंग 18 चल रहा है, यानी कि 15 से एबव है। तो यहाँ पर हम लोग ओवर वैल्यूड कंसीडर कर सकते हैं अर्निंग के बेसिस पर प्राइस को। और प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करें तो प्राइस टू बुक वैल्यू भी फोर टाइम से ऊपर ट्रेड कर रहा है, यानी कि ये भी दोस्तों कहीं ना कहीं ओवर वैल्यूड का सिचुएशन ही शो कर रहा है। तो ये भी ओवर वैल्यूड के क्राइटेरिया में ही शो हो रहा है। और देख सकते हैं नीचे फेस वैल्यू 91 रुपीस की है और जबकि करंट मार्केट प्राइस आपको चार सौ सोलह रुपए पे करनी पड़ रही है। तो ये एक बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूड का सिचुएशन कंपनी में देखने को मिला है। फेस वैल्यू की बात करें दोस्तों तो फेस वैल्यू पांच रुपए की है, तो यानी कि एक बार पहले भी स्टॉक स्प्लिट हो चुका है और अब ये दोबारा होने वाला है। तो चलिए आगे देखेंगे ही कितने रेशियो में स्प्लिट हो रहा है। ऑपरेटिंग रेवेन्यूज की बात करें तो करीबन एक सौ दस करोड़ के आसपास का। नेट प्रॉफिट की बात कर ले तो चौंतीस करोड़ का यहाँ पर एनुअल नेट प्रॉफिट आपको देखने को मिल रहा है करीबन। माफ कीजिएगा, प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो करीबन पचहत्तर परसेंट के आसपास प्रमोटर्स होल्डिंग, यानी कि अपने टाइट लेवल पर ये दोस्तों ट्रेड कर रहा है। फिलहाल प्रमोटर्स होल्डिंग बहुत ज्यादा तगड़ी है यहाँ पर। अर्निंग पर शेयर, जैसे कि मैंने कहा था कि इफिशियंसी काफी ज्यादा कमाल की है यहाँ पर, एक्सीलेंट के क्राइटेरिया में है, तो अर्निंग पर शेयर जबरदस्त मिलेंगे, तेईस रुपए की अर्निंग पर शेयर है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड करीबन छब्बीस परसेंट की है, रिटर्न ऑन इक्विटी करीबन चौबीस परसेंट की है, सेल्स ग्रोथ करीबन सैंतीस परसेंट की है और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो 95 परसेंट के आसपास की है। तो ये दोस्तों काफी ओवरऑल जबरदस्त यहाँ पर स्टॉक निकल के आ रहा है हमारा Arihant Capital Market Limited. तो ये बहुत ही तगड़ी कंपनी मुझे ऐसे भी लग रही है देखने को, बस थोड़ा सा ओवर वैल्यूड का सिचुएशन है यहाँ पर, तो अंडर वैल्यूड होने का हम लोग वेट करेंगे और अदरवाइज अगर आप वेट नहीं कर सकते तो आप छोटी छोटी क्वांटिटीज में यहीं पर पोजीशन बनाना शुरू कर सकते हैं। तो ये काफी तगड़ी कंपनी मुझे यहाँ पर दिख रही है।
क्वार्टर के रिजल्ट्स देख लेते हैं, क्योंकि अब थर्टी फ़र्स्ट मार्च तो चला ही गया है तो अब क्वार्टर के रिजल्ट्स अब जो नए हमारे ओवरऑल 2022 के यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में दिखेंगे, वो तो अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा उसमें। लेकिन हम लोग क्वार्टर के रिज़ल्ट दिसंबर 21 का देख सकते हैं, यहाँ पर बयालीस करोड़ के आसपास की रेवेन्यू थी और नेट प्रॉफिट की बात करें तो करीबन 12 करोड़ के आसपास की यहाँ पर नेट प्रॉफिट भी हमें देखने को मिली, जो कि काफ़ी सही मुझे यहाँ पर लग रही है। अगर आप बयालीस करोड़ में 12 करोड़ नेट प्रॉफिट कमा रहे हो तो ये बहुत ही अच्छा प्रोपोर्शन है, पैट मार्जिन बहुत ज़्यादा सही है। और ग्रोथ की बात कर ले तो देख सकते हैं यहाँ पर 27 करोड़ दिसंबर 2020 में अगर आप देखें 27-28 करोड़ के आसपास का नेट ऑपरेटिंग रेवेन्यू था, वही दोस्तों दिसंबर 21 में ये 42 करोड़ हो गया। तो ये काफ़ी ज़बरदस्त चीज़ है कि ग्रोथ है कंपनी में और ओवरऑल प्रॉफिटेबल कंपनी है, साथ ही साथ वैल्यूएशन थोड़ा सा हाई है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी। अब चलिए दोस्तों यहाँ पर चलते हैं न्यूज़ के तरफ़ और देखते हैं कि क्या कुछ स्प्लिट्स का न्यूज़ इसमें है और क्या कुछ प्रोपोर्शन में आपको शेयर मिलने वाले हैं अगर आप इसके एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं तो। तो देख सकते हैं दोस्तों न्यूज़ से मिलवाने के लिए मैं आपको मनी कंट्रोल डॉट कॉम की साइट पर लाया हूँ और यहाँ पर आप Arihant Capital देख सकते हैं, Arihant Capital फाइनेंशियल जो भी लिमिटेड है, पूरा नाम आप इसको समझ लें। ओल्ड फेस वैल्यू आप देख सकते हैं पाँच रुपए की है, न्यू फेस वैल्यू एक रुपए की है और स्प्लिट डेट आप देख सकते हैं बारह चार दो हज़ार बाईस की, यानी कि बारह अप्रैल 2022 को ये स्प्लिट हो जाएगा, ये इसका स्प्लिट डेट है। तो यानी कि बारह से एक दिन अगर हम लोग सिक्योर रखें तो ग्यारह तारीख से पहले अगर आपके डीमेट अकाउंट में शेयर क्रेडिट हो जाते हैं तो फिर आपको यहाँ पर स्प्लिट का फ़ायदा मिलेगा, अदरवाइज़ आपको नहीं मिलेगा। तो ऐसा आप मत करना कि ग्यारह तारीख को ही जाकर शेयर खरीदना और फिर बोलना कि मेरा तो स्टॉक स्प्लिट हुआ ही नहीं। तो इस तरीके की कंडीशन से आप बचना और ग्यारह तारीख से पहले ही अपने अकाउंट में अगर आप शेयर ला सकते हो तो डेफिनेटली यहाँ पर ले सकते हैं। फिर अगर दोस्तों बात करें इसके रेशियो की तो देख सकते हैं फाइव इस टू वन का प्रोपोर्शन है, यानी कि अगर आपने एक शेयर इसके होल्ड कर रखे हैं तो वो ऑटोमेटिकली दोस्तों पाँच शेयर में कन्वर्ट हो जाएँगे। अगर आपने सौ शेयर यहाँ पर ले रखे हैं पहले से कंपनी के तो वो यहाँ पर फाइव हंड्रेड शेयर में कन्वर्ट हो जाएँगे। और प्राइसिंग की बात कर लें तो अगर सपोज़ that मान लेते हैं हम लोग बारह तारीख को प्राइसिंग एक सौ रुपए ट्रेड कर रही होगी एरियंट की, मान लेते हैं सिर्फ़, तो वो ऑटोमेटिकली फाइव टाइम्स डिवाइड होकर ट्वेंटी रुपीज़ के करीबन यहाँ पर ट्रेड करने लगेगी। अब एग्जैक्ट ट्वेंटी रुपीज़ तो नहीं करेगी, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो करेगी करेगी, क्योंकि मार्केट है यहाँ पर फ्लैक्चुएशन तो होते ही रहते हैं। तो ये दोस्तों ओवरऑल यहाँ पर स्प्लिट का सिनेरियो था, स्प्लिट का सारा चीज़ मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। अब चलिए दोस्तों चलते हैं चार्ट की तरफ़ और देखते हैं कि चार्ट में क्या कुछ बेहतरीन पकड़ा है। अब दोस्तों बात कर ले अगर चार्ट पर तो देख सकते हैं चार्ट पर तीनों मूविंग एवरेजेस मैंने लगा दिए हैं, बट आपको दो ही दिख रहे होंगे। एक यहाँ पर छोटा सा येलो कलर का भी वो पूरा कैलकुलेट नहीं हो पा रहा है, तो इसलिए हमें दो ही मूविंग एवरेजेस देखने को मिल रहे हैं, एक फिफ्टी का एक हंड्रेड का। तो ये बहुत ही सही चीज़ है कि स्टॉक एक बार हाई लगा चुका है इधर ही नियर बाय में 477 का, और अभी फ़िलहाल ट्रेड कर रहा है चार सौ सोलह रुपए के पास। और अगर आप लास्ट ट्रेडिंग डे में देखोगे तो इसमें पाँच परसेंट की सर्किट रही है, जो कि अब एक तरीके का इंडिकेशन है कि लोगों को पता चल चुका है कि इसमें स्प्लिट का न्यूज़ है, तो लोग यहाँ पर अब खरीदारी कर रहे हैं। और ओवरऑल अगर लोग टेक्निकल के रेशियो से भी देखें, मतलब टेक्निकल सिनेरियो से भी देखें, तो एक इसने यहाँ पर ज़बरदस्त सपोर्ट कायम किया अपने आप को। अब फिर यहाँ पर से ये ऊपर चलने को तैयार हो रहा है, तो ये एक ज़बरदस्त मौका हो सकता है शॉर्ट टर्म बेसिस पर भी इसमें प्रॉफिट अर्न करने का। तो मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि अगर ये चार सौ उनतीस तीस के ऊपर ब्रेकआउट कर देता है तो ये स्प्लिट से पहले ही काफ़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ़ चला जाएगा। और चूँकि स्प्लिट का डेट हम लोगों ने देखा कि 12 तारीख को डेट है इसका तो अभी यहाँ पर दो चार दिन बचे हुए तो ये दो चार दिन में आराम से थ्री फोर थर्टी के आसपास क्रॉस करता है तो ये डेफिनेटली ऊपर के साइड के मूवमेंट आपको शॉर्ट टर्म बेसिस पर तो ज़रूर देखने को मिलेगा। मुझे इतना कॉन्फिडेंस पक्का लग रहा है। आप दोस्तों अपने रिसर्च और एनालिसिस पक्की कर लेना, उसके बाद ही ट्रेड लेना और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार सलाह मशवरा ज़रूर कर लेना, क्योंकि पैसा आपका ज़िम्मेदारी भी आपकी ही बनेगी। मैं यहाँ पर सिर्फ़ ओवरऑल एक प्रेजेंटेशन दे रहा हूँ। बात कर ले दोस्तों एमएससीडी की तो एमएससीडी फ़िलहाल अभी नेगेटिव यहाँ पर शो हो रहा है, लेकिन एमएससीडी को पॉजिटिव होने हुए ज़्यादा देर नहीं लगती, एक दो कैंडल ग्रीन बनने की देर है, उसके बाद एमएससीडी हमारा पॉजिटिव हो जाएगा। और देख सकते हैं हमारा आरएसआई जो है वो 59 के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो वो ओवर वैल्यूड जोन में नहीं है। तो ये बिल्कुल सही सिनेरियो लग रहा है मुझे कि अगर 430 के ऊपर ब्रेक करता है तो डेफिनेटली ऊपर के साइड के मूवमेंट आपको देखने को मिलेंगे शॉर्ट टर्म बेसिस पर। उस कंडीशन में स्टॉप लॉस अगर मैं रखना चाहूँ तो मैं 396 से 400 के आसपास रखूँगा, ताकि दोस्तों मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पर सेफ़ रहे, ज़्यादा उसको खतरा ना हो। तो इस तरीके के कंडीशन में मैं इस तरीके का यहाँ पर डिसीज़न लूँगा। तो होपफुली दोस्तों यहाँ पर टेक्निकल भी आपको थोड़ा बहुत समझ आया होगा और फंडामेंटल जो मैंने आपको बता ही दिया और न्यूज़ से भी ओवरऑल आपको मिलवा ही दिया है। तो बने रहिएगा दोस्तों इस तरह चैनल के साथ, क्योंकि इसी तरह के बेहतरीन स्टॉक्स मैं लाता रहता हूँ, साथ ही साथ न्यूज़ वाले स्टॉक्स भी आपको प्रोवाइड करता रहता हूँ। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करो, चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हो तो बिल्कुल करके चले। मिलूँगा दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, till then be happy, be safe and good bye.
खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।